किसी और के नहीं, खुद के दीवाने हैं हम।
Instagram reels video par lyrics वाला song kaise lagaye. फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको बहुत ही आसान तरीके से बताने वाला हूं कैसे आप अपने Reels video पे अपने मनपसंद का lyrics वाला song लगा सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको प्ले स्टोर पे आ जाना है। अगर आपके पास आईफोन है तो आपको ऐप स्टोर पे आ जाना है और Instagram सर्च करके देख लेना है आपका Instagram ऐप अपडेट है कि नहीं। अगर अपडेट नहीं है तो अपडेट करके ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन होगा आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे Reels पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको जैसे जैसे स्क्रॉल करते हैं तो बहुत सारा song आपको सुनाई देता है और इसमें से जो भी song आपको पसंद है, यानी जो भी आपको song पसंद आ रहा है तो आप उसे क्या करेंगे, सिंपल यहाँ से शेयर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऐड टू स्टोरी पे क्लिक करेंगे और ऊपर आपको यहाँ पे थ्री डॉट दिखेगा। देखिए यहाँ पे थ्री डॉट दिख गया, इस पे सेव पे क्लिक कर देंगे तो ये आपकी गैलरी में song के साथ सेव्ड हो जाता है। तो इस तरीके से आपको करके अपने पसंद का जो भी song है ना वो आपको सर्च करके आपको अपने गैलरी में सेव कर लेना है। इतना काम यहाँ से करने के बाद से अपने फ़ोन में Vn app install कर लेना है, जो प्ले स्टोर पे भी मिल जाता है और आईफोन के लिए ऐप स्टोर पे भी मिल जाता है। Vn app को इंस्टॉल करने के बाद से ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन होगा आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे प्लस बटन दिखेगा, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद से ऊपर न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे photo video का ऑप्शन दिखेगा, photo पे क्लिक करना है। अगर आपके पास video से बनाना चाहते हो, video पे lyrics वाला song लगाना चाहते हो तो video सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास photo है तो photo को सेलेक्ट कर लेना है, उस पर भी आप लगा सकते हो। तो हम यहाँ पे photo पे क्लिक किए, photo पे आ जाएंगे। जो भी photo से photo पे हम lyrics वाला song लगाना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे हमारा photo यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे ओरिजिनल लिखा हुआ दिखेगा, इस पे क्लिक करेंगे और 960 रेशियो पे क्लिक कर देंगे और photo पे क्लिक कर देंगे। अब अपनी photo की जो लेंथ है उसको हम बड़ा कर लेंगे। बड़ा करने से पहले यहाँ पे एक Black photo दिखेगा, इस पे क्लिक करेंगे और डिलीट कर देंगे और इसके लेंथ को हम बड़ा कर लेंगे जो हमारा photo है, लगभग 15-20 सेकेंड कर लेंगे। इससे बाद में भी हम कट कर लेंगे। तो सबसे पहले इसको बड़ा कर लेना है। उसके बाद से आपको स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे आ जाना है और यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ दिखेगा टैप टू ऐड स्टिकर, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे video photo लिखा हुआ आएगा, इस पर क्लिक करना है और अपने गैलरी से एक Black photo यानी ब्लैक फेड वाला photo सेलेक्ट करना है, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, वहाँ से जाके आप इजीली डाउनलोड कर लीजिएगा। अब डाउनलोड करने के बाद से उसको अपने गैलरी से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद से आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। इसको सबसे पहले इस तरीके से बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद से इसको रोटेट करना है, इस पर उंगली रखना है रोटेट वाले आइकन पे और इसको रोटेट इस तरीके से कर लेना है। डार्क वाले पोजीशन को नीचे कर लेना है और जो हल्का कलर है उसको ऊपर की तरफ कर लेना। अब आपको नीचे कुछ इस तरीके से बीच लाइन एक बनेगा, इस लाइन पे लाकर छोड़ देना, इतना कर देना।
अब इसकी जो लेंथ है पूरा बड़ा कर लेना है, जितना बड़ा आपका photo है। तो मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ। देखिए दोनों एक साइज़ का हो गया। अब आपको स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद पहले यहाँ पे टैप टू एड स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। हमने भी सेव कर लिया है और यहाँ पे photo video पे क्लिक करेंगे और जहाँ पे भी सेव करके रखे होंगे उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद से हमारे सामने आ जाएगा और नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑडियो लिखा हुआ दिखेगा, इस पर हम क्लिक कर देंगे। अब इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे इस video से जो song हमने सेव किया था उस video से हमारा song निकल जाएगा और इस video पे क्लिक करके इस video को डिलीट कर देंगे। song हमारा यहाँ पे आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसे हम प्ले करके सुनेंगे कि कहाँ से हमारा lyrics स्टार्ट हो रहा है और कहाँ ख़त्म हो रहा है। ठीक है, ये आपको सुनना है तो मैं यहाँ पे प्ले करके सुन लेता हूँ।
और के नहीं, खुद किसी और के नहीं, खुद के दीवाने हैं हम।
देख सकते हैं बस इसमें इतना ही lyrics है। अगर आपके पास कोई song है, ये तो डायलॉग है, डायलॉग मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसका ही lyrics हम लगाने वाला हूँ। तो अगर आपके पास कोई song है तो song को सेलेक्ट कर लेना। अब कैसे lyrics लगाना है वो आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया कि जहाँ से lyrics, जहाँ से बोलना स्टार्ट हो रहा है और जहाँ ख़त्म हो रहा है वो आपको सुनना है। तो मैं एक बार और सुन लेता हूँ।
किसी और
देखिए ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है किसी और, तो ये आपको करना क्या है, अगर आपको उस तरीके से नहीं समझ में आ रहा है तो अपने video पे नीचे वाला जो photo है उस पर क्लिक करना है और इसको कट भी कर सकते हैं, या ऊपर अपने जो ये song है इस पर क्लिक करना और यहाँ पे बिट्स लिखा हुआ दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप ट्रिक लगा देना।
किसी और
ठीक है, इतना काम यहाँ पे कर देना। फिर से आपको ये सुन लेना है कि कहाँ तक वो है।
किसी और के नहीं,
देखिए यहाँ पे किसी और के नहीं, यहाँ तक है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर बीट्स पे क्लिक करके ट्रिक लगा देंगे ताकि हमको पता चले कहाँ से कहाँ तक हमारा ये lyrics है। ओके कर देंगे, फिर अगला सुन लेंगे।
खुद के दीवा
देखिए यहाँ से अगला वाला lyrics स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ पे हम ट्रिक लगाएंगे और फिर सुन लेंगे कहाँ तक है। यहाँ से भी सुन सकते, यहाँ से यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, देख सकते हैं यहाँ तक है बस।
खुद के दीवाने हैं हम।
अब हमारा एक काम इतना हो गया, जहाँ जहाँ पे lyrics जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ ट्रिक लगाना और जहाँ ख़त्म हो रहा है वहाँ ट्रिक लगा देना है। ऐसे करके आपको जितना भी lyrics है, यानी आपके song में जितना भी लाइन है उस लाइन पे आपको ट्रिक लगा लेना। लगाने के बाद से अब आपको आ जाना है सबसे पहले वाले लाइन पे। तो यहाँ पे मेरे लाइन दिखेगा, पहले वाले लाइन पे आ गए जहाँ पे हमने ट्रिक लगाया और जहाँ तक है पहले वाले लाइन पे सबसे पहले आएंगे। अब आने के बाद से यहाँ पे ऊपर हमको टैप टू ऐड सब टाइटल लिखा हुआ दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऐड हेडिंग पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे हम टैप करेंगे, अब जो भी लिखना है यानी जो भी था वो लिखेंगे। तो पहले तो एक बार और सुन लेते हैं कि क्या था भाई,
किसी और के नहीं,
किसी और के नहीं। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे टेक्स्ट पे। अब यहाँ पे हम लिखना शुरू कर देते हैं, कैपिटल लेटर में सारा वर्ड लिखेंगे। देखिए यहाँ पे कैपिटल कर देंगे, किसी और के नहीं। ओके, इतना हमारा हो गया। अब यहाँ पे फ्रेंड देखिए आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपका फ़ॉन्ट मिल जाएगा। अगर आपको इसमें से कोई और फ़ॉन्ट लगाना है तो यहाँ पे बहुत सारा फ़ॉन्ट दिख जाएगा, जो अपने हिसाब से यहाँ से फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं बहुत सारा फ़ॉन्ट है, इसमें बहुत सारा फ़ॉन्ट मिल रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का, कुछ इस तरीके का है। जो भी आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना अपने हिसाब से। तो मैं एक यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये वाला काफ़ी अच्छा लग रहा है हमें, तो ये वाला मैं सेलेक्ट कर लिया, ओके कर देंगे। देखिए ये वाला फ़ॉन्ट है, मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ से इसका कलर भी हम चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको कलर चाहिए वो कलर चेंज कर सकते हैं। तो मैं येलो कर लेता हूँ, येलो अच्छा लग रहा है, या फिर कोई और भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा कलर है, जो अपने हिसाब से आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। देख सकते हैं काफ़ी प्यारा प्यारा कलर है, ये वाला भी अच्छा लग रहा है, इसे ही सेलेक्ट कर लेते हैं, ओके कर देंगे। ओके करने के बाद से ये हमारा आ जाएगा। यहाँ पे कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ हम इसे रखेंगे यहाँ पे। अब इतना काम यहाँ पे कर लिया। अब आपको करना क्या है, देखिए सबसे पहले ये जो लाइन देखिए यहाँ से हमारा स्टार्ट हो रहा है lyrics, तो यहाँ से मैंने किया है। अब जहाँ ख़त्म हो रहा है वहाँ पे ट्रिक वाले लाइन पे आ जाना है। अब अपने टेक्स्ट पे क्लिक करना है और इसे कट कर देना है और पीछे वाले पार्ट को डिलीट कर देना है। या फिर आपको डिलीट नहीं करना है, आपको सिंपल जो दूसरी लाइन आप बोले हैं वहाँ पे इसे स्क्रॉल करके लेकर आ जाना है। देखिए दूसरी लाइन पे मैंने लेकर आ गया। अब इस पे जहाँ तक इसमें बोल रखे हैं इस अगली लाइन में, वहाँ तक हम इसको कर लेंगे, इसे भी कट कर लेंगे। तो देखिए इसे मैंने कट कर लिया जहाँ तक बोला है इस लाइन में, मतलब पहला लाइन तो मेरा लिख लिए, अब दूसरी लाइन पे इसे भी लाए कॉपी करके यानी कट करके। अब इस पे हम क्या करेंगे, डबल टैप करेंगे और यहाँ पे अब हम जो लिखे हैं इसे हटा देंगे। अब अगली लाइन जो होगी वो लिखेंगे। तो यहाँ से मैं सुन लेता हूँ क्या अगली लाइन है,
खुद के दीवाने हैं हम।
खुद के दीवाने हैं हम। अब वो हम शब्द यहाँ पे लिखेंगे, इसे हटा देते हैं यहाँ से। देखिए यहाँ पे मैं क्लिक किया, अब इसे हटा दिया। अब यहाँ पे लिखेंगे खुद के दीवाने, खुद के दीवाने, ठीक है, हैं हम, लिख लिया, ओके कर दिया। अब इसे हम छोटा कर लेंगे कुछ इस तरीके से। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा और बड़ा कर लेंगे, हाँ इतना पे। अब देखिए अच्छा लग रहा है। अब इसको यहाँ पे हम सेट कर लेंगे। अब जो हमारी अगली लाइन है इसको भी उसी हिसाब से हम सेट कर लेंगे। ये नहीं कि एक छोटा रखेंगे एक बड़ा रखेंगे, हो सकता है छोटा बड़ा कर सकते हैं। देखिए अब अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पे हम करेंगे क्या, ये लाइन तो हो गई। अब देखिए मैं सुना देता हूँ आपको,
किसी और के नहीं, खुद के दीवाने हैं हम।
ये तो लाइन हो गई, लेकिन अब यहाँ पे हमारी जो लाइन है ना एकदम मतलब बेकार सा लग रहा है, नॉर्मल सा प्ले हो रहा है और नॉर्मल सा इस पे दिख रहा है। तो अब इस पे हम करेंगे क्या, इफेक्ट डालेंगे। तो अपने टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मोशन दिखेगा, मोशन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही मोशन पे क्लिक करेंगे सबसे पहले यहाँ पे out animation, loop animation, in animation ऊपर आपको दिखेगा। उसके बाद से नीचे आपको एनिमेशन दिख जाएगा बहुत सारे।
किसी और के, किसी और के, किसी और।
और के किसी और के किसी और के किसी और के
साउंड को हम कम कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारा इफेक्ट आपको दिखेगा, तो आपको ये सब इस इफेक्ट नहीं यूज करना है, आपको लास्ट में आना है। ये वाला जो इफेक्ट दिख रहा है इस पर आपको टैप करना है। पहला बार टैप करेंगे तो कुछ इस तरीके, फिर से टैप करेंगे तो कुछ इस तरीके, तो ये वाला आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद से आपको यहाँ पे आउट एनिमेशन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आउट एनिमेशन आपको सेट कर लेना है, कौन सा लगाना है, तो यहाँ पे पहले वाला ही आप सेलेक्ट कर सकते हैं, यही अच्छा लग रहा है, ये जो मैंने सेलेक्ट किया है ये वाला। उसके बाद से आपको यहाँ पे लूप एनिमेशन है, लूप इस पे दे सकते हैं। यहाँ पे कुछ इस तरीके का लूप है, देख सकते हैं कुछ इस तरीके का लूप है। यहाँ पे और भी बहुत सारा लूप आपको दिख जाएगा। यहाँ पे ये वाला लूप है, ये वाला भी अच्छा लग रहा है, यहाँ पे ये वाला भी अच्छा लग रहा है, ये भी मस्त लग रहा है और ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये वाला मुझे काफ़ी प्यारा लगा इसको, या फिर ये भी अच्छा लग रहा है, थोड़ा थोड़ा ये फ्लोटिंग हो रहा है, सेक हो रहा है, देख सकते हैं। तो ये वाला भी अच्छा है। और यहाँ पे अप्लाई टू ऑल पे क्लिक करेंगे तो ये जो है ना, ये टेक्स्ट जो यहाँ पे इफेक्ट आपने लगाया है वो आपके दूसरे वाले टेक्स्ट पे भी अप्लाई हो जाएगा। तो अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर देना है, जैसे ही क्लिक करेंगे उस पर भी अप्लाई हो जाएगा। मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं, इस पर भी अप्लाई हो। अप्लाई करेंगे तो बहुत ही प्यारा मतलब दिखाई देगा।
और के नहीं
देखिए मैं स्टार्टिंग से सुनाता हूँ।
किसी और के नहीं खुद के दीवाने हैं हम।
लिखने के बाद से जब आपका वीडियो बन जाए, सिंपल आपको जहाँ पे आपका वीडियो एंड हो रहा है वहाँ पे लास्ट में जाना है, जहाँ तक आपका सॉन्ग है लास्ट में जाना है और अपनी फ़ोटो पे क्लिक करके कट कर देना और पीछे वाले पार्ट को डिलीट कर देना। अब आपकी वीडियो की जो लेंथ होगी पूरी बन जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे वीडियो लगभग 10 सेकंड का होगा। अब यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टेन एटी पी सिक्सटी कर लेना है, इसको आपको लगभग इतना कर लेना, उसके बाद से एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना। जैसे एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे आपकी गैलरी में ये सेव्ड हो जाएगा और जैसे ही सेव्ड हो जाएगा सिंपल आपको करना क्या है, Instagram पे जाना है और जैसे आप वीडियो अपलोड करते हैं वैसे ही आपको Instagram reels पे अपलोड कर देना है। सारा कुछ करने के बाद से आपकी वीडियो अपलोड हो जाएगी lyrics वाले song ke sath. सो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना, एक प्यारा सा कमेंट करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।